कहानी के शुरू में हमें एक आदमी दिखाया जाता है जिसको एक मॉन्स्टर ने पकड़ा हुआ था। उसके गले के अंदर जंजीर थी और वो कीचड़ के अंदर कुछ ढूंढ रहा था। उसे देखकर ये बात तो साफ थी, जो चीज भी वो ढूंढ रहा था वो उसकी जान बचा सकती थी। पर तभी अगले ही पल एक तेज आवाज आती है और जैसे ही वो आदमी इस आवाज को सुनता है तड़प कर मर जाता है। फिर वो मॉन्स्टर उसको खींचकर अपने साथ ले जाता है। इसके बाद हमें एक लड़की Cathy दिखाई जाती है जो एक छोटे से टाउन में रहा करती थी और ऑफिसर थी। वो जेल में एक लड़के के पास जाती है और उसे बुरी हरकतों से रोकती है जो दूसरे लड़के के साथ मिलकर कर रहा था। Cathy उसे ऐसा करने से हटाती है, पर वो लड़का तो Cathy पर हमला कर देता है। जिस लड़के से Cathy उसे मना कर रही थी कि इसके साथ मिलकर दोबारा बुरी हरकतें मत करो, तभी जिस लड़के को Cathy मना कर रही थी पर उधर Cathy का हस्बैंड भी आ गया था। भी Cathy ही की तरह ऑफिसर था। वो उस लड़के को पकड़कर अपने साथ ले जाता है। हमें Cathy की जिंदगी के बारे में पता चलता है कि वो अपने हस्बैंड से अलग रहा करती थी। उसका एक छोटा सा बेटा भी था। Cathy का बेटा रहा तो उसके साथ ही करता था, पर काम के सिलसिले में अक्सर वो मसरूफ रहा करती थी, इसीलिए वो उसे अपने हस्बैंड के पास छोड़ जाती थी। Cathy का हस्बैंड अपनी दूसरी बीवी के साथ रहा करता था जो माँ बनने वाली थी, पर वो अच्छी थी और Cathy के बेटे को अपना बेटा ही समझती थी। खैर Cathy अब ऑफिस जाती है। उसका हेड उसके हाथ पर पट्टी करता है क्योंकि उस लड़के के हमले से Cathy जख्मी हो गई थी। तभी उधर एक लड़की ऑफिसर आती है जो बताती है है मैरी नाम की औरत बीस साल बाद रिहा हो चुकी है। उसको टाउन में ब्लडी मैरी के नाम से पहचाना जाता था। उसके बारे में छानबीन का सारा काम Cathy के जिम्मे था। यहाँ पर उसके हेड कहते हैं नहीं रहने दो, Cathy नहीं कर पाएगी। पर Cathy वो फाइल ले लेती है और कहती है लाओ फाइल दो, मैं इस काम को जरूर करूंगी। Cathy के बॉस मैरी की सारी कहानी बताते हैं कि उसका हस्बैंड उसे आग में जला रहा था और तब उसने अपने हस्बैंड को ईंट से मार दिया और इसीलिए उसे बीस साल की सजा सुनाई गई थी। मतलब Cathy के हेड ये कहना चाहते थे कि मैरी बुरी औरत नहीं है। हेड बताता है कि उसका एक दोस्त भी था जिसे वो पसंद करती थी और लोगों का ये कहना था कि वो अजीब से कपड़े पहनकर घूमा करता था जिसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता। टाउन के सभी लोग उसे डायन समझते हैं और उसका टाउन में काफी खौफ भी है। सारी कहानी सुनने के बाद Cathy अब मैरी के घर जाती है। रास्ते में जाते हुए उसे दो बच्चे मिलते हैं जो किसी डायन को ढूंढ रहे थे। Cathy उन्हें कहती है बच्चों तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, घर जाओ, जानते हो ये इलाका बिल्कुल ठीक नहीं है। ये कहकर Cathy वहाँ से चली जाती है। हम देखते हैं एक मॉन्स्टर ने उन बच्चों पर नजर रखी हुई थी। Cathy मैरी के घर पहुँच चुकी थी और आते ही उसके पाँव पर कुछ बांध देती है और कहती है आज के बाद तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकती, मुझे यहाँ पर तुम्हारी छानबीन के लिए भेजा गया है। मैरी Cathy को बताती है जब उसे जेल हुई तो वो माँ बनने वाली थी और फिर जैसे ही उसका बच्चा पैदा हुआ उसको दूसरी फैमिली को दे दिया गया। Cathy मैरी से बात करने के बाद चली जाती है। वो अपने बेटे को अपने हस्बैंड के घर से लेती है और उसके साथ रात को वक्त गुजारती है। उधर वो बच्चे जिनको Cathy ने देखा था अब रात हो गई थी। वो बच्चे उधर ही जंगल में घूम रहे थे। वो मैरी के घर के करीब पहुँच चुके थे, लेकिन तभी उन पर कोई नजर रख रहा था और उन्हें पकड़ भी लेता है। इधर Cathy अपने घर पर मैरी के केस के बारे में रिसर्च करती है। उसको पता चलता है कि मैरी पहले अपने घर में शैतान की इबादत पूजा किया करती थी और साथ ही साथ उसे बच्चों की कुर्बानी और एक हैरान कुन अजीब आदमी के बारे में भी पता चलता है।
जो मॉस में पाया जाता था, मॉस यानी दलदल में, जो मैरी के घर के पास थी। और इन बातों का जिक्र उसके केस में भी था। हमने कहानी के शुरू में जिस मॉन्स्टर को देखा था, ये बात उसी अजीब आदमी के बारे में थी। तभी Cathy का बेटा उसके पास आता है जिसकी तबीयत खराब थी। Cathy सब छोड़कर अपने बेटे के पास चली जाती है। उधर Cathy के हस्बैंड को कॉल आती है जिसको उन्हीं दो बच्चों के गुम होने के बारे में बताया जाता है जिनको Cathy ने भी देखा था। उन बच्चों के बारे में जानने के लिए Cathy का हस्बैंड मैरी के घर जाता है क्योंकि उसको मैरी पर ही शक था जो बातें टाउन में मैरी के लिए फैली हुई थी। वो मैरी के घर की तलाशी लेता है जिसमें उसे कुछ अजीब सी चीजें दिखाई देती हैं और उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कोई उधर काला जादू करता हो। पर Cathy के हस्बैंड को कुछ भी समझ नहीं आता और ना ही उसे उन चीजों के बारे में पता चलता है और ना ही उसे मैरी के खिलाफ कोई सबूत मिलता है, इसीलिए वो वहाँ से चला जाता है। सुबह को सारी टीम उन्हीं बच्चों को ढूंढती है जिसमें Cathy भी शामिल थी। Cathy का हेड कहता है ब्लडी मैरी के बारे में कहानियाँ ऐसे ही नहीं बनी, पर Cathy कहती है नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि उसे लगता था कि मैरी सुधर चुकी है। अब यहाँ पर Cathy बच्चों को ढूंढते हुए अपने फोन के मैप पर देखती है कि मैरी अपने घर से बहुत दूर थी, क्योंकि उसने उसे मना किया था कि तुम दूर नहीं जाओगी, इसलिए Cathy उसका पीछा करती है और उस तक पहुँच जाती है। वो उसे कहती है मैंने तुम्हें मना किया था मैरी कि तुम अपने घर से दूर नहीं जा सकती, जिस पर वो जवाब देती है कि ये मेरे डैड का घर है, मैं यहाँ पर कुछ वक्त गुजारने आई थी। अब Cathy मैरी को उसके घर छोड़ती है, पर जाते हुए वो Cathy से उसकी जिंदगी के बारे में कुछ सवाल करती है, जैसे शादी, बच्चे, पर Cathy उसकी बातों पर ध्यान नहीं देती और चली जाती है। उसके दूसरी तरफ इसकी टीम को जंगल में बच्चे तो नहीं मिलते, पर एक आदमी की लाश मिलती है जो शायद उसी आदमी की थी जिसको हमने कहानी के शुरू में उस अजीब मॉन्स्टर के पास देखा था। उधर Cathy के हस्बैंड को लकड़ी से बनी हुई कुछ चीजें भी नजर आती हैं जो बिल्कुल वैसी ही थी जो इसने मैरी के घर में देखी थी। Cathy अभी भी इन बातों पर यकीन नहीं करती कि सब मैरी ने किया होगा। रात को मैरी अपने बेटे के पास जाती है। असल में उसने जो कुछ भी कहानी Cathy को सुनाई थी सब झूठी बातें थी कि उसके बच्चे को उससे छीन लिया गया था। मैरी का बेटा तो उसके पास ही था और उसके बेटे ही ने उन्हीं दो बच्चों को भी पकड़ा था जिनको Cathy ने जंगल में भी देखा था। दरअसल मैरी यहाँ पर बच्चों पर जादू करने वाली थी, जो इसके बारे में सब जानते थे कि मैरी डाइन है और काला जादू करती है, और इसी के बारे में रिसर्च Cathy ने भी की थी। मैरी अब उन बच्चों को मार देती है। अगले दिन रिसर्च टीम को उन्हीं दो बच्चों की लाश मिलती है जो एक शेप में लेटे हुए थे। उन्हीं बच्चों की लाश के पास लकड़ी से बनी हुई चीजें भी पड़ी थी। बच्चों की मौत के बाद सब लोग बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे। Cathy का हेड जब बच्चों के घर जाता है तो उन बच्चों के माँ बाप उन पर काफी गुस्सा करते हैं और सब चीजों का कसूरवार मैरी को कहते हैं। वो कहते हैं जब से वो हमारे टाउन में आई है सब कुछ दोबारा से गलत होने लगा है और हमारे बच्चों की मौत की जिम्मेदार भी वो ही है। उन बच्चों के माँ बाप के साथ बाकी टाउन के लोग भी मैरी को मारने के लिए निकल जाते हैं क्योंकि सबको अपनी फैमिली को बचाना था। सब ये सोच रहे थे कि आज जो उन बच्चों के साथ हुआ कल को उनके बच्चों के साथ भी हो सकता है। उधर Cathy अपने हस्बैंड को कॉल करती है। सब मैरी के घर के बाहर इकट्ठे थे, पर Cathy और उसका हस्बैंड सबको समझाकर वहाँ से भेज देते हैं। Cathy का हस्बैंड उसे कहता है कि मुझे मैरी पर शक है, उसी ने बच्चों को मारा है। वो कहती है नहीं, मुझे लगता है कि मैरी अब बदल चुकी है। इन सब बातों के बाद Cathy का हस्बैंड तो चला जाता है। Cathy अब मैरी के घर जाती है उसे देखने। Cathy जब मैरी के पास जाती है तो वो उससे कहती है तुम यहाँ से दूर क्यों नहीं चली जाती, मेरा पीछा छोड़ दो, चली जाओ यहाँ से। तभी Cathy उधर ही खून से भरी बाल्टी देखती है और हम Cathy के पीछे उसी अजीब आदमी को देखते हैं आगे दिखाया जाता है Cathy बेहोश थी, उसको मैरी ने बांधकर अपने पास रख लिया था। इन सब में उसका बेटा भी था। मतलब Cathy अब तक जो मैरी के बारे में सोच रही थी कि वो बदल गई है, सब झूठ था। मैरी बिल्कुल वैसी ही थी जैसा उसके बारे में लोग जानते थे। मैरी Cathy को बताती है, हाँ मैंने ही बच्चों को मारा है और कैसे मैं ये भी बता सकती हूँ। मैरी यहाँ पर विचक्राफ्ट काला जादू किया करती थी। तभी मैरी Cathy के गले में जंजीर डालकर उसे उसी जगह पर ले जाती है जिधर दलदल थी, जो हमने कहानी के शुरू में भी देखा था। उसके साथ उसका बेटा भी था। मैरी कहती है कि तुम्हें इस जगह पर Mandrake को ढूंढना होगा और ख्याल रखना कि वो जाग ना जाए। अगर वो जागा, उसने शोर किया तो उसकी आवाज से तुम मर जाओगी। Cathy के पास कोई और रास्ता नहीं था, इसीलिए वो जल्दी जल्दी जमीन से Mandrake को ढूंढने लगती है। दरअसल Mandrake एक रूट जड़ होती है और इसका इस्तेमाल विचक्राफ्ट में काले जादू में किया जाता है। ये जड़ हिरन के चेहरे जैसी होती है और ये असल में पाई जाती है जैसे कीचड़ या दलदल वाली जगह पर। ये काले जादू में इमोर्टैलिटी, अमर होने के लिए या किसी भी चीज को ठीक करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। उनको Mandrake जब मिल जाता है तो वो Cathy को अपने घर ले आए थे। उसको नहला कर अच्छे से तैयार करते हैं, फिर Mandrake के साथ अपना जादू करते हैं। उससे मैरी कोई शरबत बनाती है जो खुद पीती है और फिर अपने बेटे को पिलाती है और बाद में जबरदस्ती Cathy को भी वो शरबत पिला देती है। उसका बेटा पूछता है कि आपने शरबत Cathy को क्यों पिलाया? मैरी शायद यहाँ पर अपने बेटे के लिए Cathy को बांध कर रखना चाहती थी या फिर मैरी और उसका बेटा इमोर्टल होना चाहते थे, हमेशा जिंदा रहना चाहते थे। उधर Cathy को सपना आता है जिसमें वो खुद को Mandrake की माँ के रूप में देखती है और साथ ही वो अजीब मॉन्स्टर जैसा आदमी भी। Cathy ये देखकर डर जाती है और वो नींद से जाग गई थी। वो देखती है उसके पाँव की चोट भी बिल्कुल ठीक हो चुकी थी, मतलब उस शरबत में कोई ना कोई तो जादुई ताकत थी। Cathy सारे घर में घूम रही थी, उसको मैरी और उसका बेटा कहीं नजर नहीं आते। Cathy को अपना फोन भी मिल जाता है, वो जल्दी से फोन करती है। दरअसल Cathy ने उसी लड़के को फोन किया था जिसको हमने कहानी के शुरू में देखा था, जिसको Cathy बुरे काम करने से रोक रही थी। तभी उधर मैरी और उसका बेटा जाते हैं और Cathy को पकड़ लेते हैं। इसी दौरान जादुई शरबत का जार नीचे गिर जाता है। इसे देखकर मैरी का बेटा बहुत रोता है। वो अपने बेटे को संभालती है और Cathy को एक कमरे में ले जाकर बंद कर देती है। दूसरी तरफ वो लड़का Cathy के हस्बैंड के पास जाता है और बताता है कि मुझे Cathy की कॉल आई थी, मुझे लगता है कि वो मुसीबत में है, पर वो उसकी किसी बात पर यकीन नहीं करता और उस आदमी के घर चला जाता है जिसको हमने सबसे पहले कहानी के शुरू में देखा था। Cathy का हस्बैंड जब घर जाकर देखता है तो उसे Mandrake, काला जादू करने की चीजें और साथ ही साथ मैरी के बेटे के खिलाफ सबूत भी मिलते हैं। वो समझ गया था कि इन सब चीजों के पीछे मैरी का हाथ है। वो इन सब के बारे में अपने हेड को बताता है और मैरी के घर की तरफ निकल पड़ता है। यानी कि शुरू में हमने जो आदमी देखा था जिसके गले में जंजीर थी, वो भी Cathy की तरह Mandrake को ढूंढ रहा था। उसने वक्त से पहले उसे नहीं ढूंढा होगा, इसीलिए वो उसकी आवाज से मर गया। उधर Cathy किसी तरह खुद को आजाद करवा लेती है। Cathy का बेटा जो उसके हस्बैंड की दूसरी बीवी के साथ था अचानक से गायब हो जाता है। उसको उसी अजीब आदमी ने पकड़ा था क्योंकि Mandrake के काले जादू से पहले किसी भी बच्चे को मारना जरूरी था। तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि मैरी दरअसल सबसे पहले बच्चों को मारकर उनको कुर्बान करती थी, फिर किसी भी इंसान को पकड़ कर लाती थी, जैसे पहले वो कहानी के शुरू वाला आदमी और फिर Cathy जो उसके लिए दलदल में से Mandrake को ढूंढता है और इसी वजह से इसको ब्लडी मैरी कहा जाता था। और जो शरबत वो बनाती थी उसको बनाने के लिए मरे हुए बच्चों का खून और Mandrake का इस्तेमाल करती थी। अब खैर इन सब के बाद Cathy का हस्बैंड मैरी के घर पर आता है और उससे Cathy का पूछता है, पर तभी अचानक से उसका हेड आकर उसे चाकू से मार देता है। बाद में मैरी Cathy के हस्बैंड को दोनों ने मिलकर मार दिया था। यहाँ पर हमें पता चलता है कि Cathy और उसके हस्बैंड का हेड मैरी से मिला हुआ था और इसी हेड ने मैरी के बारे में Cathy को उल्टी सीधी कहानियाँ सुनाई थी और शायद वो लड़का जिसके बारे में बताया था कि मैरी उसको पसंद करती थी वो भी यही हेड ही था। Cathy को सब बातों का पता चल चुका था, पर अभी वो कुछ नहीं कर सकती थी। वो जंगल की तरफ भागती है। उसे वहाँ पर अजीब मॉन्स्टर भी नजर आता है जो उसके बेटे को साथ लेकर जा रहा था। वो उस पर पीछे से हमला करती है। यहाँ पर ये उस मॉन्स्टर को बहुत मारती है, वो नीचे गिर जाता है। हमें पता चलता है कि ये कोई मॉन्स्टर नहीं बल्कि मैरी का बेटा था जिसने मॉन्स्टर वाला सूट पहना हुआ था। यानी कि कहानी के शुरू में हमने जो मॉन्स्टर देखा था वो भी मैरी का बेटा ही था। Cathy उसे मारकर अपने बेटे को बचा लेती है। उधर मैरी के पास Cathy का हेड था जो असल में 20 साल पहले वो ही लड़का था जिसके लिए मैरी ने अपने हस्बैंड को मारा था। वो हेड को भी मार देती है और कहती है कि अब तुम कमजोर हो चुके हो, मेरे किसी काम के नहीं। दरअसल 20 साल पहले मॉन्स्टर का सूट पहनकर बच्चों को पकड़ने का काम ये हेड ही करता था। सब टाउन वालों को पता चल चुका था कि सबके पीछे मैरी और उसके बेटे का हाथ है। टाउन वालों को मैरी का बेटा मिल चुका था जो जख्मी हालत में था। सब उसको लटका कर मार देते हैं। बाद में वो मैरी को ढूंढने जाते हैं। वहाँ पर जाकर वो हेड की लाश को देखते हैं। उन्हें पता चलता है कि मैरी भाग चुकी है और Cathy ने भी अपने बेटे को बचा लिया है। उधर दिखाया जाता है कि Cathy अपने बेटे के साथ घर पर थी, तभी अचानक से वो Mandrake को देखती है जिसे देखकर काफी परेशान हो जाती है और साथ ही कोई दरवाजा भी बजाने लगता है। वो जब दरवाजा खोलती है तो ये तो वही लड़का था जिसको Cathy बुरे कामों से रोकती थी। वो इसकी फिक्र करते हुए यहाँ पर आया था और शायद वो उसे पसंद भी करने लगा था। मूवी के आखिर में दिखाया जाता है Cathy अपने हस्बैंड की दूसरी बीवी से मिलती है जिसके पास अब बेटा था। उधर दूसरी तरफ मैरी जो अब बहुत दूर जा चुकी थी, वो कहाँ गई थी कोई भी नहीं जानता था। मैरी के जाने के बाद टाउन में बच्चों का गुम होना, उनकी मौत होना सब कुछ बिल्कुल ठीक हो चुका था। Cathy अपने हस्बैंड के बच्चे के साथ थी। उधर मैरी जो दूर जा चुकी थी कोई बहुत बड़ा जादू कर रही थी जिसको Cathy भी महसूस करती है, क्योंकि उस Mandrake शरबत की वजह से कोई ताकत तो Cathy में भी थी जो मैरी की ताकतों को महसूस कर पा रही थी। अब मैरी क्या कुछ बड़ा करने वाली थी जिसका सामना Cathy को करना पड़ेगा। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।